नमस्कार, आप देख रहे हैं Naya Bihar News. मैं अमित विक्रम। आज हमारे सामने हैं भारत सरकार के पूर्व केंद्रीय मंत्री अली अशरफ फातमी जी हैं और मुजफ्फरपुर में कुरहनी उपचुनाव में महागठबंधन के उम-, के उम्मीदवार मनोज कुशवाहा जी के कंपेनिंग में आए हुए हैं। हम इनसे बात करेंगे कि सर, महागठबंधन के उम्मीदवार मनोज कुशवाहा जी की आप कंपेनिंग करने के लिए आए हैं, उससे पहले कुछ समस्याएं हैं, खासकर मुस्लिम समस्याओं, अ, मुस्लिम समाज के कुछ प्रश्न हैं और उनके साथ कुछ समस्याएं हैं, उस पर भी, आ, उस पर हम इनसे चर्चा करेंगे कि सर, खासकर कुरहनी, अ, उपचुनाव में मुस्लिम समाज की एकजुटता महागठबंधन के प्रति नहीं दिख रही है। सर, आपका क्या कहना है? सर, आप क्षेत्र में घूमे भी हैं या लोगों से बातचीत आपकी हुई होगी, क्या सर्वे निकल के आया सर?
नहीं, जितना जितनी मेरी जानकारी है, आ, आ, वोट जो है वो एक साथ है, कहीं भी मुझे बिखराव नज़र नहीं आ रहा है। जितनी बातचीत हुई है हमारे सीनियर कोलीग से, महागठबंधन के जो अल्पसंख्यक के लोग हैं उनसे, वोट में कहीं बिखराव नहीं है। मज़ीद जो भी गलतफहमी या कुछ कमी होगी तो कंपेन में वो पूरा हो जाएगा।
नहीं सर, आ, ये आपका अपना कहना है सर, लेकिन मुस्लिम समाज के कुछ लोगों से जब बातचीत हमारी हुई, चैनपुर वाजिद जो पंचायत है वहाँ के मुस्लिम समाज के लोगों से जब बातचीत हुई, उनका कहना कि आरजेडी, खासकर आरजेडी से नाराज़गी दिखी। उनका कहना था कि जब, आ, ये औराई विधानसभा में आ, आ, महागठबंधन से उम्मीदवार जब आपको आए थे तो यादव समाज ने अपने जाति के उम्मीदवार रामसूरत राय को वोट दिया, वो बीजेपी की तरफ चले गए। उस स्थिति में मुसलमान से वोट मांगने का उनका कोई अधिकार नहीं।
अब इंडिविजुअल किसी एक असेंबली सेगमेंट में जो हुआ हो उसके बारे में मुझे बहुत जानकारी नहीं है कि औराई में क्या हुआ, लेकिन जो महागठबंधन अब बना है जिसमें राजद है, जिसमें जनता दल यू है, कांग्रेस है, कम्युनिस्ट हैं, हम पार्टी है, तो मैं नहीं समझता हूँ कि एक परसेंट वोट भी इधर उधर कहीं सोचेगा आदमी। ठीक है, आ, किसी किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में पहले वोट इधर का उधर ज़रूर हो, हो सकता है, हुआ होगा, लेकिन अब आ, मुझे नहीं लगता है कि वोट कहीं भी एक भी वोट इधर से उधर होने वाला है।
एआईएम का सर फैक्टर बहुत है और क-, खासकर गोपालगंज चुनाव के बाद ये हर जगह ये फैक्टर देखने को मिल रहा है और मुसलमान ओवैसी जी के पार्टी के तरफ गोलबंद होते दिख रहे हैं। उक-, कुरहनी उपचुनाव में भी इसकी चर्चा है। आपका क्या कहना है सर इसके बारे में?
देखिए, कोई भी वोट, ख़ास तौर से वो वोट जो जिसके बारे में भारतीय जनता पार्टी नहीं सोचती है। अगर वो वोट, अगर एक वोट भी अपना बर्बाद करते हैं तो इससे तो नुकसान उनका अपना खुद है। तो मेरा मानना है कि जो गलती हो गई है गोपालगंज में, अब दोबारा कहीं भी बिहार के अंदर रिपीट होने वाली नहीं है। और कहीं कहीं गुस्सा ज़्यादा होता है तो उसका बदला लोग लेते हैं। मुमकिन है कि किसी बात से नाराज़गी रही होगी और वो गुस्सा वहाँ के कैंडिडेट को झेलना पड़ा। लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कि यहाँ मुजफ्फ़रपुर में वो गुस्सा मौजूद है और गुस्सा अगर है तो ये हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि जाके उनको समझाएँ, उनको पैसिफाई करें कि आगे ऐसी गलती नहीं होगी। आप एक चीज़ बात समझ लो, लालू प्रसाद जी का आप कैरेक्टर जानते हैं, चाहे वो आडवाणी की गिरफ्तारी से लेके भाईचारा को बनाए रखने में। पिछले दिनों नीतीश कुमार जी थे, भारतीय जनता पार्टी के साथ सरकार चलाते थे, लेकिन अगर आप बिहार को देख लो तो पूरे बिहार में अमन भाईचारा बना रहा। अल्पसंख्यक के इतने काम हुए बिहार के अंदर, इतने काम हुए कि किसी और राज्य में नहीं मिलेगा जितना काम यहाँ हुआ। अब ये जब ये सारी ताकतें एक हो गई हैं, सेकुलर ताकतें, तो उनका काम और होना है। तो जो छोटे मोटे लोकल इश्यूज हैं इसको हम लोग रिजॉल्व करेंगे। और अगर और औराई में कोई गलती किया है किसी सेक्शन ने तो आगे वो रिपीट न हो, इसके लिए हम लोग महागठबंधन के लोग बैठेंगे, विचार करेंगे कि किन लोगों ने गलती किया, आगे वो गलती न हो, इसका प्रयास रहेगा।
मुकेश सहनी जी सर एक बहुत बड़ा फैक्टर कुढ़नी उपचुनाव में बन रहे हैं, क्योंकि मलाह समाज आरजेडी की तरफ से उम्मीदवार मतलब जीते हुए थे अनिल सहनी जी, उनका टिकट कटा है। मलाह समाज में नाराजगी है, खासकर महागठबंधन के प्रति ज़्यादा नाराजगी है, क्योंकि जीती हुई सीट उनके हाथ से निकल गई है।
देखिए, एक बात समझिए, उम्मीदवार किसी एक आप सात जमातों की का गठबंधन है, महागठबंधन है। जो हमारे उम्मीदवार थे वहाँ से एमएलए थे, एक विशेष परिस्थिति में कोर्ट ने उनको हटाया है, कोई पार्टी ने तो उनको हटाया नहीं या महागठबंधन ने तो नहीं हटाया। अब वो खुद, मैंने उनका इंटरव्यू सुना है सहनी जी का, विधायक, पूर्व विधायक जी का, कि मैंने पार्टी को मना कर दिया था कि मेरे ख़ानदान का भी कोई इस उम्मीदवार इसमें उम्मीदवार नहीं बनेगा जब तक कि मैं हायर कोर्ट से बरी न हो जाऊँ। तो सीधा उन्होंने कहा इस बात को। तो इसमें किसी को काटने का सवाल पैदा नहीं होता।
नहीं तो बात सहनी समाज की उम्मीदवारी की है, जब आपको सहनी समाज का टिकट कटा है तो उसी को मिलना चाहिए था, ऐसा लोगों का कहना है सर।
नहीं, देखिए ऐसा है कि अगर ऐसा हो तो फिर एक किसी भी विधानसभा में या किसी लोकसभा में कंटिन्यूसली एक बिरादरी का लोग खड़ा होता रहे, दूसरे को मौका नहीं मिले। अच्छा बताओ, इतिहास में मुजफ्फरपुर लोकसभा से कौन लोग पार्लियामेंट के मेंबर होते थे? ये निषाद फैमिली से पहले, अगर आपको याद है तो बताइए, कभी निषाद हुए?
अभी तो सर काफ़ी समय से निषाद समाज के परिवार के लोग ही हो रहे हैं
बात सुनिए ना, ये अभी ना हो रहा है, पहले कौन होते थे? तो ये तो चेंज होता रहता है। दरभंगा में हम चार मरतबा लोकसभा के मेंबर बने।
नहीं, मुकेश सहनी के सर फैक्टर काम करेगा कि नहीं सर?
एक मिनट जाइए, सुनिए मेरी बात सुनिए। दरभंगा लोकसभा को ले लें आप, सबसे पहले वहाँ पे कायस्थ समाज के दो टर्म रहे। कायस्थ की क्या आबादी थी वहाँ मालूम कर लीजिए, मतलब पच्चीस हज़ार बीस हज़ार से ज़्यादा वोटर नहीं रहा होगा, अभी नहीं होगा, उस ज़माने में तो और कम रहा होगा। उसके बाद वहाँ से राजपूत हुए, उसका भी वोट दरभंगा लोकसभा के अंदर पच्चीस से तीस हज़ार से ज़्यादा नहीं होगा। उसके बाद लगातार ब्राह्मण बनते रहे, फिर हम लोग लगातार हम चार मरतबा मुसलमान वहाँ से जीत गया, ठीक है ना। तो ये कोई गारंटी नहीं है कि किसी भी सीट पर एक ही बिरादरी के लोग चुनाव लड़ते रहेंगे और लड़ाया जाता रहेगा, तो वो चेंज होता रहेगा। कभी
नहीं, मुकेश सहनी का फैक्टर सर, मुकेश सहनी जी के बारे में सर आपसे बात करेंगे क्योंकि वो भी कंपेनिंग कर रहे हैं, बहुत ज़ोर से कर रहे हैं और उनकी रणनीति जनता को समझ नहीं आ रही। वो महागठबंधन को सपोर्ट कर रहे हैं या एनडीए को कर रहे हैं या अपनी अपनी एक अलग राजनीति कर रहे हैं, लेकिन नुकसान महागठबंधन को दिख रहा है सर।
महागठबंधन को उनके कंपेन से नुकसान नहीं होगा, बल्कि उनके कंपेन से नुकसान मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को होगा। और जहाँ तक मुकेश सहनी जी का सवाल है, तो मेरे यहाँ के हैं, दरभंगा के रहने वाले हैं, तो आ, अब वो उनकी राजनीति क्या है वो हम हम लोगों से ज़रा हमारे समझ में नहीं आता है कि वो किस तरह के, वो क्या चाहते हैं। वो महागठबंधन में रहना चाहते हैं कि एनडीए में जाना, एनडीए तो अभी कुछ है नहीं, मतलब भारतीय जनता पार्टी के साथ जाना चाहते हैं, उनको फैसला करना पड़ेगा। कभी अभी बीच में घूम रहे थे महागठबंधन के लिए, अब आप कह रहे हैं कि वो महागठबंधन के खिलाफ काम कर रहे हैं, तो ये उनको डिसाइड करना है पर्सनली, उनकी पार्टी है।
फैक्टर मतलब ये कुरहनी में कोई फैक्टर बनेगा उनका सर?
मैं देखिए, फैक्टर क्या होता है कि वो घूमेंगे, मोबिलाइज करेंगे तो कुछ वोट तो लेंगे ही, लेकिन उससे महागठबंधन को नुकसान होगा, ये मेरा मानना है कि नहीं, वो नहीं कर सकते हैं। हमारे वोट को वो उसमें सेंधमारी नहीं कर सकते हैं। जो हमारे जिस सेक्शन का वोट हमें आना है, वो निश्चित रूप से आएगा।
तय है कि जो वोट महागठबंधन का है वो हर हाल में मिलेगा, कहीं कोई फैक्टर नहीं है। महागठबंधन प्रत्याशी भारी बहुमत से चुनाव जीतेंगे। हमारे सामने हैं सबीर अहमद जी हैं, जो जदयू के कद्दावर नेता भी हैं और अल्पसंख्यक समाज के प्रदेश महासचिव भी हैं। हम उनसे बात करेंगे। सबीर जी, क्या आप तो क्षेत्र में लगातार घूम रहे हैं, लोगों से मिले भी हैं, क्या लग रहा है कुछ वोट टूटा हुआ दिख रहा है महागठबंधन का, आपको क्या लगता है ये ये ठीक हो पाएगा?
देखिए, महा महागठबंधन का एक एक वोट एकजुट है, कहीं कोई टूट का सवाल पैदा नहीं होता है। जैसा कि आपको पता है कि गोपालगंज की घटना कुरहनी में नहीं दोहराई जाएगी। यहाँ के मुसलमान पूरी तरह सजग हैं, होशियार हैं, भविष्य की राजनीति को समझते हैं। वोट के बिखराव का लाभ किनको सीधे तौर पर मिलेगा, इस बात की पूरी तरह सूझबूझ उनके अंदर है। कतई इस तरह की कोई घटना गोपाल कुरहनी में नहीं दोहराई जाएगी और महागठबंधन का एक एक वोट अपने महागठबंधन के उम्मीदवार को जाएगा। 200 प्रतिशत मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जीत महागठबंधन की ही होगी।
जीत जीत महागठबंधन की होगी, ये कहना है जदयू के नेताओं का। अब तो पाँच दिसंबर को तय होगा। हम बात करेंगे हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के जिला अध्यक्ष और जिला प्रभारी हैं शरीफुल जी। आप समय आप आप लोग लंच पर हैं, लेकिन सवाल तो है, क्या लग रहा है आज ये फातमी साहब ने भी कंपेनिंग शुरू कर दिया है, आप लोग भी क्षेत्र में घूम रहे हैं, क्या लग रहा है मुस्लिम समाज ठीक हो पाएगा कि नहीं?
देखिए, हंड्रेड परसेंट अकलियत समाज के लोग महागठबंधन के प्रत्याशी मनोज कुशवाहा जी के पक्ष में है। और कहीं से कोई आपसे कहते हैं जो लोग भी इस तरह की अफवाह फैला रहे हैं कि माइनॉरिटी वोट में बिखराव होगा, तो ऐसी कहीं से कोई बात नहीं है। अली अशरफ फातमी साहब आज आए हैं, वो भारत सरकार के पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे हैं। और लगातार राजद, जदयू, कांग्रेस के लोग, हम पार्टी के लोग, सभी लोग एकजुट होकर चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं। यहाँ आपसे कहते हैं सीनियर लीडर मुख्तार ताबी साहब भी है जदयू के, संजय आलम जी भी हैं हमारे पार्टी के प्रदेश के उपाध्यक्ष, मुजफ्फरपुर जिले के प्रभारी है, इरफान दिलकश साहब हमारे जदयू के अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष है, और तमाम अफरोज साहब जो हैं आपसे कहते हैं वहाँ के मुखिया रहे हैं, तमाम लोग लगे हुए हैं और और तारिक इमाम साहब है, सभी लोग लगे हुए हैं। इस, इस अब्दुल वारिस साहब है, कुढ़नी विधानसभा क्षेत्र से आते हैं, मोहसिन अंसारी हैं, तालीमी मरकज के जिला अध्यक्ष है, सभी लोग एकजुट होकर लगे हुए हैं, रहमत आलम साहब है और बहुत सारे साथी हैं। इसलिए हम भारी बहुमत से हम लोग महागठबंधन के उम्मीदवार मनोज कुशवाहा जी चुनाव जीतेंगे। और जो लोग खोखाली पोलाव पका रहे हैं कि आपसे कहते हैं वहाँ एनडीए की जीत होगी, तो देश के अंदर फिरका परस्त ताकतों को नेस्तनाबूद करने के लिए आपसे कहते हैं जिस तरह से महागठबंधन के उम्मीदवार मनोज कुशवाहा जी को लालू जी ने, नीतीश कुमार जी ने और जीतन राम मांझी जी और राहुल गांधी जी और सोनिया गांधी ने बनाया है, महागठबंधन के उम्मीदवार मनोज कुशवाहा की जीत सुनिश्चित है। मैं आपको आश्वस्त कर देना चाहता हूँ।
महागठबंधन के उम्मीदवार की जीत तय है, ये कहना है शरीफुल हक जी का, जो जिला अध्यक्ष है हम हम सेकुलर के। हम संजय जी से बात करेंगे। संजय जी, आप भी क्षेत्र में घूमे हैं, जिला प्रभारी हैं और अभी कुरहनी विधानसभा में आपको प्रभारी भी बनाया गया है। क्या आप आप घूमे, क्या सर्वे निकल के आया?
देखिए कैसे भी करके भी महागठबंधन तो जीतेगी जीतेगी। अब कितने वोटों से जीतेगी ये कहना मुश्किल है। दस हज़ार से जीतेगी, बीस हज़ार जीतेगी, पर ये नहीं जीतने वाली कोई बात नहीं है। कैसे भी जीते, क्योंकि एम I am का जो बात जो मार्केट में चल रहा है ये सब बेकार की बात है और एक भी वोट उनको मिलना नहीं है। सब जानता है वो वोट कटुआ पार्टी है और वो बीजेपी के इशारे पे चलते हैं और उनका बीजेपी का इशारे पे चल के वो चाह रहे हैं कि अभी के अमन शांति को पूरे देश का जो बिगड़ा हुआ है उसको और बिगाड़ दे।
आप उनको, आप एआईएम को बी टीम बना रहे हैं बीजेपी के, तो और ये मुकेश सहनी जी के बारे में क्या कहेंगे, वो भी तो डैमेज कर रहे हैं।
मुकेश सहनी जी के साथ तो इतना बड़ा धोखा बीजेपी ने किया है और उनके लिए उनके साथ वो क्या उनके मन में है, वो क्या सोचकर अपने कैंडिडेट को उतारे हैं, वो समझते हैं, उनका सोच है वो, उसे हम लोग कुछ लेना देना नहीं है। महागठबंधन के हिसाब से हम लोग मजबूत है और हम लोग हंड्रेड परसेंट जीतेंगे। इसके लिए कुछ आ, मतलब है सोचने वाली बात नहीं है। कितने हैं वोटों से जीतेंगे, बहुत ज़्यादा वोट से हम लोग का तो प्लानिंग है तीस चालीस पचास हज़ार वोटों से जीतेंगे, ना भी हो तो कम से दस बीस हज़ार से तो जीतेंगे ही जीतेंगे।
जीत तय मान रहे हैं महागठबंधन के उम्मीदवार मनोज कुशवाहा जी का। हम इरफान अहमद दिलपत, आप कंपेनिंग कर रहे हैं, क्या क्या दावा है सर?
महागठबंधन वहाँ बहुत मजबूत स्थिति में है कुरन्नी, चूँकि मनोज कुशवाहा जी वहाँ के लिए नए नहीं है, वहाँ लगातार उन्होंने तीन बार चुनाव जीता है, 2005 से 2011 तक वहाँ प्रतिनिधित्व किया है और कई बार लगातार मंत्री भी रहे हैं, तो उनका कार्यकलाप भी अच्छा रहा है, लोग भी उनसे खुश हैं और महागठबंधन ने पूरी ताकत झोंक दी है कि कोई वोट का बिखराव ना हो और सारे लोग एकजहती का वहाँ सबूत दे रहे हैं, तो महागठबंधन वहाँ बहुत वोटों से चुनाव जीतने का काम करेगी।
महागठबंधन चुनाव जीतेगी, ये महा महागठबंधन के नेताओं का कहना है। समय तय करेगा, पाँच तारीख को समय तय करेगा। एक हमारे सामने हैं वारसी साहब हैं, आ, आ, इनसे भी हम बात कर लेते हैं कि सर क्या क्षेत्र से आप जुड़े हुए हैं, क्या लग रहा है? क्योंकि ये सवाल लगातार पूछा जा रहा है मुस्लिम समाज का रुख क्या होगा, क्योंकि आ, सारा दामोदर महागठबंधन के उम्मीदवार का मुस्लिम समाज पर है, अगर वो नहीं बटेगा तो जीतता है। आपको क्या लगता है मुस्लिम समाज मैनेज हो जाएगा?
मुस्लिम समाज हमेशा महागठबंधन के साथ ही रहा है और जिस तरह मनोज कुशवाहा जी का टिकट माननीय लालू यादव, तेजस्वी यादव जी जिस तरह से घोषणा किए, उसी तरह से महागठबंधन के लोगों में एक लहर हो गया और ऐसा लहर है कि ये जीत निश्चित है। और ये लगातार हम लोग इसके लिए मेहनत कर रहे हैं और लगातार जो है अल्पसंख्यक समाज में ही नहीं बल्कि सारे समाज में, चूँकि अभी जो महागठबंधन का जो ये बना है, इसके लेके पूरे लोगों में लोगों के अंदर खुशी व्याप्त है कि सामाजिक न्याय को वोट कर रहे हैं। वो लालू यादव, तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार को वोट कर रहे हैं और वो कैंडिडेट पर बहुत सारा फोकस नहीं है, लेकिन कैंडिडेट भी जो उतारा गया है हमारे यहाँ से, जो मनोज कुशवाहा एक बहुत मेहनती और पार्टी के प्रति बहुत सजग व्यक्ति हैं, इसलिए उनके प्रति हम लोग आभार प्रकट करते हैं माननीय मुख्यमंत्री जी का, माननीय तेजस्वी यादव जी का कि उन्होंने टिकट दिया और ऐसे योद्धा को कुढ़नी में भेजा। और यहाँ से हम लोग कुढ़नी के भी वोटर हैं, वहाँ से मेरी पत्नी भी इससे पहले जिला पार्षद रह चुकी हैं और हम लोग वहाँ से पूरे तन मन धन के साथ लगे हुए हैं। कम से कम 20 से पच्चीस हज़ार वोट से जिता के उनको भेजने का हम लोग ने ये इरादा किया है। इससे अधिक भी वोट हो सकता है।
गोपालगंज नहीं दोहराया जाएगा क्या?
नहीं, गोपालगंज फैक्टर कोई काम नहीं करेगा, कोई एआईएम काम यहाँ नहीं करेगा, क्योंकि सारे लोगों को दिमाग में ये बात बस चुका है कि एआईएम का जो कैंडिडेट हैं वो वोट कटवा हैं और अल्पसंख्यक के कोई भी लोग एक भी वोट उनको देने नहीं जा रहे हैं और न कहीं से उनको वोट मिलने जा रहा है। सारे मुस्लिम समाज महागठबंधन के साथ है, लालू यादव के साथ है, तेजस्वी यादव के साथ है, सामाजिक न्याय के साथ है।
सामाजिक न्याय की जीत हो, महागठबंधन के के उम्मीदवार की जीत हो, ये संकल्प पूरा मुस्लिम समाज ले रहा है। और पाँच दिसंबर को तय होगा कि क्या क्या रिजल्ट आएगा, लेकिन अभी सारे मुस्लिम समाज के लोगों का कहना है कि महागठबंधन के उम्मीद के उम्मीदवार मनोज कुशवाहा जी की 20 से पच्चीस हज़ार वोटों से जीत होगी।